ओम श्री गणेशाय नमः। ओम देवराज सेव्यमान पावनां कृपंकजं व्यालयज्ञ सूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादि योगि वृंद वंदितं दिगंबरं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे। ओम नमः शिवाय। नमस्कार भक्तों, आप सभी का ग्रेट MS Voice चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज भोलेनाथ का वार सोमवार है और आज के दिन सोमवार का व्रत रखने और सोमवार की व्रत कथा को सुनने से भगवान शिव और माता पार्वती अत्यंत प्रसन्न होते हैं तथा अपने भक्तों के सभी कष्ट और संकटों को दूर कर देते हैं एवं समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति करते हैं। तो आज मैं आपके लिए भगवान शिव और माता पार्वती की बड़ी ही दुर्लभ कथाएं लेकर आई हूँ। तो इन कथाओं को बड़ी ही श्रद्धा और प्रसन्नचित मन से पूरा अवश्य सुनिएगा। जो भक्त इनकी सच्चे दिल से आराधना करते हैं उनके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। शिव अनादि हैं, यानी ना तो उनका कोई आरंभ है और ना ही कोई अंत। ये देव, दानव, मनुष्य हर किसी के पूजनीय हैं। कहते हैं कि इनके भक्तों को शनि देव तक परेशान नहीं करते। आज जो कथा हम आपके लिए लाए हैं, इस कथा को स्वयं भगवान कार्तिकेय जी ने संतों को सुनाया था। इस कथा के अनुसार श्वेत केतु नाम का एक राजा था जो भोलेनाथ का परम भक्त था। राजा श्वेत केतु बेहद ही सदाचारी, सत्यवादी, धर्म के मार्ग पर चलने वाले शूरवीर और प्रजापालक थे। वह पूरी निष्ठा से अपनी प्रजा का पालन करने के साथ पूरी श्रद्धा भाव से शिव भक्ति भी करते थे। उनकी भक्ति से शिव भी अत्यंत प्रसन्न थे। एक दिन जब राजा श्वेत केतु का जीवन काल समाप्त होने को था, उस समय वह भोलेनाथ की आराधना में लीन हो गए थे। श्वेत केतु की मृत्यु की घड़ी समीप आ गई थी। तब यमराज ने अपने दूतों को आज्ञा दी कि जाकर श्वेत केतु के प्राण हर लाएं। यमदूत जैसे ही राजा श्वेत केतु के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वह शिव मंदिर में थे। दूत बाहर ही खड़े हो गए। श्वेत केतु इस दौरान बहुत ही गहरे ध्यान में थे। बहुत समय व्यतीत हो गया, ना श्वेत केतु का ध्यान टूटा, ना ही यह दूत हिले।
जब यमदूत अपना काम करके वापस नहीं पहुंचे तो यमराज ने अपना काल दंड संभाला और खुद ही चल पड़े। जब यमराज श्वेत केतु के प्राण हरने पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वह तो महादेव की साधना में लीन है, ऐसे में इसके प्राण कैसे लिए जाएं? उन्होंने सोचा कि यह तो पूरी तरह से शिव भक्ति में डूबा हुआ है और इस स्थिति में शिव पूजा का उल्लंघन करना सही नहीं है। ऐसा सोचते हुए यमराज भी बाहर ही खड़े हो गए। लेकिन जैसे ही काल को इसकी सूचना मिली तो वे तलवार निकालकर सीधे शिव मंदिर में जा घुसे। काल ने देखा कि राजा श्वेत केतु शिव के लिंग स्वरूप के सामने बैठे ध्यान मगन है। वह आगे बढ़ा और जैसे ही उसने राजा श्वेत केतु को मारने के लिए तलवार उठाई, वैसे ही शिव ने अपना तीसरा नेत्र खोलकर काल की तरफ देखा, जिससे काल तुरंत ही भस्म हो गया। इस घटना के बाद जब राजा श्वेत केतु का ध्यान टूटा तो उन्होंने राख में बदल चुके काल को देखा। उन्हें चिंता हुई कि यह भला कौन है और क्या है। फिर उन्होंने भगवान शिव से इसके बारे में पूछा। तब भोलेनाथ ने बताया कि यह काल था जो तुम्हारे प्राण लेने आया था। यह सुनकर राजा श्वेत केतु ने कहा कि हे महाकाल, यह तो आपकी ही आज्ञा से तीनों लोक में विचरता है और लोक को नियंत्रण में रखता है। इसके डर से ही लोग पुण्य कर्म करते हैं, इसीलिए आप इसे जीवन दान दे दें। राजा श्वेत केतु के आग्रह पर शिव जी भगवान ने काल को जीवन दान दे दिया और काल ने उठते ही श्वेत केतु को अपने गले से लगाकर बोला, राजा तुम जैसा तीनों लोकों में कोई नहीं है। जीवन दान पाकर काल और यमराज ने कहा कि ऐसे व्यक्ति जो शिव जी के परम भक्त हैं, जिनके सिर पर जटा और गले में रुद्राक्ष रहता है, जो विभूति का त्रिपुंड ललाट पर लगाते हैं, जो पंचाक्षर मंत्र का जप करते हैं, ऐसे लोगों को कभी भी अकाल मृत्यु का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो प्रेम से बोले शिव शिवा की जय। आइए अब पूरे भक्ति भाव और प्रसन्नचित मन से सोमवार की अन्य व्रत कथा को सुनते हैं। प्राचीन समय की बात है। वाशकल नामक गांव में बिंदुक नाम का एक ब्राह्मण रहता था। वह बहुत ही अधर्मी, दुरात्मा एवं महापापी था। उसकी पत्नी बहुत ही सुंदर थी। उसका नाम चंचुला था। वह सदा उत्तम धर्म का पालन करती थी, परंतु बिंदुक वैश्यागामी था। इस तरह कुकर्म करते हुए बहुत समय व्यतीत हो गया।
उसकी पत्नी काम से पीड़ित होने पर भी स्वधर्मनाश के भय से क्लेश सह कर भी काफी समय तक धर्म भ्रष्ट नहीं हुई, परंतु आगे चलकर वह भी अपने दुराचारी पति के आचरण से प्रभावित होकर दुराचारिणी और अपने धर्म से विमुख हो गई। इस तरह दुराचार में डूबे हुए उन पति पत्नी का बहुत सा समय व्यर्थ बीत गया। समय आने पर बिंदु की मृत्यु हो गई और वह नरक में चला गया। बहुत दिनों तक नरक के दुखों को भोग कर वह मूढ़ बुद्धि पापी विंध्य पर्वत पर भयंकर पिशाच हुआ। इधर उस दुराचारी बिंदुक के मर जाने पर वह चंचुला नामक स्त्री बहुत समय तक पुत्रों के साथ अपने घर में रहती रही। पति की मृत्यु के बाद वह भी अपने धर्म से गिरकर पर पुरुषों का संग करने लगी थी। एक दिन दैव योग से किसी पुण्य पर्व के आने पर चंचुला अपने भाई बंधुओं के साथ गोकर्ण क्षेत्र में गई। उसने तीर्थ के जल में स्नान किया एवं बंधुजनों के साथ इधर उधर घूमने लगी। घूमते घूमते वह एक देव मंदिर में गई। वहां उसने एक ब्राह्मण के मुख से भगवान शिव की परम पवित्र एवं मंगलकारी कथा सुनी। कथावाचक ब्राह्मण कह रहे थे कि जो स्त्रियां व्यभिचार करती हैं, वे मरने के बाद जब यमलोक जाती हैं, तब यमराज के दूत उन्हें तरह तरह से यंत्रणा देते हैं। ये सारे दंड इतनी वेदना देने वाले होते हैं कि जीव पुकार पुकार कर कहता है कि अब वह ऐसा नहीं करेगा, लेकिन यमदूत उसे छोड़ते नहीं। ब्राह्मण के मुख से यह वैराग्य बढ़ाने वाली कथा सुनकर चंचुला भय से व्याकुल हो गई। कथा समाप्त होने पर चंचुला ने कथा सुनाने वाले ब्राह्मण से कहा कि हे ब्राह्मण, धर्म को ना जानने के कारण मेरे द्वारा बहुत बड़ा दुराचार हुआ है। मेरे ऊपर कृपा कर मेरा उद्धार कीजिए। आपके प्रवचन को सुनकर मुझे इस संसार से वैराग्य हो गया है। मैं बुरे विषयों में फंसकर अपने धर्म से विमुख हो गई थी। हे ब्राह्मण देवता, आप मेरे गुरु हैं, आप ही मेरे माता पिता हैं। मैं आपकी शरण में आई हूँ। मुझ अबला का अब आप ही उद्धार कीजिए। इस प्रकार विलाप करती हुई चंचुला ब्राह्मण देवता के चरणों में गिर पड़ी। तब ब्राह्मण ने उसे कृपा पूर्वक उठाया और कहा, हे नारी, तुम सौभाग्यशाली हो जो भगवान शंकर की कृपा से तुमने वैराग्यपूर्ण शिव की कथा सुनकर समय से अपनी गलती का एहसास कर लिया है। तुम डरो मत और भगवान शिव की शरण में जाओ। उनकी परम कृपा से तुम्हारे सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। मैं तुम्हें भगवान शिव की कथा सहित वह मार्ग बताऊंगा जिसके द्वारा तुम्हें सुख देने वाली उत्तम गति प्राप्त होगी।
शिव कथा सुनने से तुम्हारी बुद्धि शुद्ध हो गई है और तुम्हें पश्चाताप हुआ है तथा मन में वैराग्य उत्पन्न हुआ है। पश्चाताप ही पाप करने वाले पापियों के लिए सबसे बड़ा प्रायश्चित है। पश्चाताप ही पापों का शोधक है। इससे ही पापों की शुद्धि होती है। शिव की कथा सुनने से चित्त की शुद्धि एवं मन निर्मल हो जाता है। शुद्ध चित्त में ही भगवान शिव व पार्वती का वास होता है और वह शुद्ध आत्मा पुरुष सदा शिव के पद को प्राप्त होता है। इस कथा का श्रवण सभी मनुष्यों के लिए कल्याणकारी है, इसीलिए इसकी आराधना व सेवा करनी चाहिए। यह कथा भव बंधन रूपी रोग का नाश करने वाली है। भगवान शिव की कथा सुनकर हृदय में उसका मनन करना चाहिए। इससे चित्त की शुद्धि होती है। चित्त शुद्धि होने से ज्ञान और वैराग्य के साथ महेश्वर की भक्ति निश्चय ही प्रकट होती है तथा उनके अनुग्रह से दिव्य मुक्ति प्राप्त होती है। हे ब्राह्मण पत्नी, तुम अन्य विषयों से अपने मन को हटाकर भगवान शंकर की इस परम पावन कथा को सुनो। इससे तुम्हारे चित्त की शुद्धि होगी और तुम्हें मोक्ष की प्राप्ति होगी। जो भी मनुष्य निर्मल हृदय से भगवान शिव के चरणों का चिंतन करता है, उसकी एक ही जन्म में मुक्ति हो जाती है। उस गोकर्ण नामक महाक्षेत्र में उन ब्राह्मण देवता के मुख से चंचुला शिव की भक्ति, ज्ञान और वैराग्य बढ़ाने वाली और मुक्ति देने वाली परम उत्तम कथा सुनकर कृतार्थ हो गई। उसका चित्त शुद्ध हो गया। वह अपने हृदय में शिव के सगुण रूप का चिंतन करने लगी। वह सदैव शिव के सचिदानंदमय स्वरूप का स्मरण करती थी। उसके बाद अपना समय पूर्ण होने पर चंचुला ने बिना किसी कष्ट के अपना शरीर त्याग दिया और वह शिव धाम को प्राप्त हुई। उसके सारे पाप धुल गए। गौरी उमा ने उसे प्रेम पूर्वक अपनी सखी बना लिया। चंचुला सुख पूर्वक भगवान शिव के धाम में उमा देवी की सखी के रूप में निवास करने लगी। एक दिन चंचुला आनंद में मगन उमा देवी के पास गई और दोनों हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करने लगी। तब शंकर प्रिया भक्त वत्सला उमा देवी ने बड़े प्रेम से कहा कि हे सखी चंचुला, मैं तुम्हारी स्तुति से बहुत प्रसन्न हूँ। बोलो, क्या वर मांगती हो? चंचुला बोली, हे गिरिराज नंदिनी, मेरे पति बिंदुक इस समय कहाँ है? कृपया मुझे बताइए और कुछ उपाय कीजिए ताकि हम फिर से मिल सकें।
गिरिजा बोली, बेटी, तुम्हारा पति बिंदुक बड़ा पापी था। वह विंध्य पर्वत पर पिशाच की योनि में रह रहा है। यह बात सुनकर चंचुला अत्यंत दुखी हृदय से बोली, हे महादेवी, मुझ पर कृपा कीजिए और मेरे पति का उद्धार कीजिए। गौरी देवी ने कहा, यदि तुम्हारा पति बिंदुक शिव की पुण्यमयी उत्तम कथा सुने तो वह इस दुर्गति को पार करके उत्तम गति का भागी हो सकता है। गौरी देवी का यह वचन सुनकर चंचुला ने दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि मेरे पति को शिव कथा सुनाने की व्यवस्था कीजिए। फिर शिव प्रिया गौरी देवी ने भगवान शिव की महिमा का गान करने वाले गंधर्वराज तुम्बुरो को बुलाकर कहा, तुम्बुरो, तुम मेरी इस सखी के साथ विंध्य पर जाओ। वहां एक महाघोर और भयंकर पिशाच रहता है। वह अपने पापों का फल भोग रहा है। तुम उसके सामने परम पुण्यमय पापों का नाश करने वाली शिव की दिव्य कथा का प्रवचन करो। माँ उमा का आदेश पाकर गंधर्वराज तुम्बुरो प्रसन्नता पूर्वक अपने भाग्य की सराहना करते हुए चंचुला को साथ लेकर विमान से पिशाच के निवास स्थान विंध्य पर्वत पर गया और परम उत्तम शिव की अमृत कथा का गान शुरू किया। परम पुण्यमय शिव कथा को सुनकर पिशाच सभी पापों से मुक्त हो गया और उसने पिशाच शरीर का त्याग कर दिया और दिव्य देहधारी होकर बिंदुक अपनी पत्नी चंचुला के साथ स्वयं भी भगवान शिव का गुणगान करने लगा। उसका मन परम आनंद से परिपूर्ण हो गया। बिंदुक अपनी पत्नी चंचुला के साथ विमान में बैठकर शिवपुरी की ओर चल दिया और शीघ्र ही शिव धाम पहुंच गया। भगवान शिव व देवी पार्वती ने उसे अपना पार्षद बना लिया। दोनों पति पत्नी सुखपूर्वक भगवान महेश्वर एवं देवी गौरी के श्री चरणों में अविचल निवास पाकर धन्य हो गए। तो प्रेम से बोले, शिव शिवा की जय। एक अन्य कथा के अनुसार एक समय श्री महादेव जी पार्वती माता के साथ भ्रमण करते हुए मृत्यु लोक में अमरावती नगरी में आए। वहां के राजा ने अत्यंत भव्य एवं रमणीक शिव मंदिर बनवाया था, जो कि मन को शांति पहुंचाने वाला था। भ्रमण करते समय शिव पार्वती भी वहीं ठहर गए। फिर पार्वती माता ने कहा कि हे नाथ, आओ आज इसी स्थान पर चौसर पासर खेलें। खेल प्रारंभ हुआ। शिव जी कहने लगे, मैं ही जीतूंगा। इस प्रकार उनकी आपस में वार्तालाप होने लगी। उसी समय मंदिर के पुजारी जी भी वहां पूजा करने के लिए आए। पार्वती माता ने उनसे पूछा कि हे पुजारी जी, बताइए तो जीत किसकी होगी?
पुजारी बोला, इस खेल में महादेव जी के समान कोई दूसरा पारंगत नहीं हो सकता, इसीलिए महादेव जी ही यह बाजी जीतेंगे। परंतु हुआ उल्टा, जीत पार्वती जी की हुई। अतः पार्वती जी ने पुजारी जी को कोढ़ी होने का श्राप दे दिया कि तूने मिथ्या भाषण किया है। अब तो पुजारी को कोढ़ी हो गया। शिव पार्वती जी दोनों वापस चले गए। कुछ समय के बाद उसी मंदिर में कुछ अप्सराएं पूजा करने के लिए आई। अप्सराओं ने पुजारी के कोढ़ी होने का कारण पूछा। पुजारी ने उनसे सभी बातें बता दी। फिर अप्सराएं कहने लगी कि हे पुजारी जी, आप सोलह सोमवार का व्रत करें तो शिव जी भगवान आपसे प्रसन्न होकर आपका संकट दूर करेंगे। पुजारी जी ने अप्सराओं से व्रत की विधि पूछी। अप्सराओं ने व्रत करने और व्रत के उद्यापन करने की संपूर्ण विधि बता दी। पुजारी ने विधि पूर्वक श्रद्धा भाव से व्रत प्रारंभ किया और अंत में व्रत का उद्यापन भी किया। व्रत के प्रभाव से पुजारी जी रोग मुक्त हो गए। कुछ दिनों के बाद शंकर पार्वती जी फिर से उस मंदिर में आए तो पुजारी जी को रोग मुक्त देखकर पार्वती जी ने पूछा, मेरे दिए हुए श्राप से मुक्ति पाने का तुमने कौन सा उपाय किया? फिर पुजारी जी ने कहा कि हे माता, अप्सराओं द्वारा बताए गए सोलह सोमवार के व्रत करने से मेरा यह कष्ट दूर हुआ है। फिर पार्वती जी ने भी सोलह सोमवार का व्रत किया, जिससे उनसे रूठे हुए कार्तिकेय जी भी अपनी माता से प्रसन्न होकर आज्ञाकारी हुए। कार्तिकेय जी ने पूछा कि हे माता, क्या कारण है कि मेरा मन सदा आपके चरणों में लगा रहता है? पार्वती जी ने कार्तिकेय जी को सोलह सोमवार के व्रत का महात्म्य तथा विधि बताई। तब कार्तिकेय जी ने भी इस व्रत को किया तो उनका बिछड़ा हुआ मित्र मिल गया। अब मित्र ने भी इस व्रत को अपने विवाह होने की इच्छा से किया और इसके फलस्वरूप वह विदेश गया। वहां के राजा की कन्या का स्वयंवर चल रहा था। राजा ने प्रण किया था कि हथिनी जिस व्यक्ति के गले में वरमाला डालेगी उसी के साथ राजकुमारी का विवाह करूंगा। यह ब्राह्मण मित्र भी स्वयंवर देखने की इच्छा से वहां एक और जाकर बैठ गया। हथिनी ने इसी ब्राह्मण मित्र को माला पहनाई और राजा ने बड़ी धूमधाम से अपनी राजकुमारी का विवाह उसके साथ कर दिया। उसके बाद दोनों सुखपूर्वक रहने लगे। एक दिन राजकन्या ने पूछा कि हे नाथ, आपने कौन सा पुण्य किया जिससे हथिनी ने आपके गले में वरमाला पहनाई? ब्राह्मण पति ने कहा कि मैंने कार्तिकेय जी द्वारा बताए अनुसार सोलह सोमवार का व्रत पूर्ण विधि विधान सहित श्रद्धा भक्ति से किया, जिसके फल के कारण मुझे तुम्हारी जैसी सौभाग्यशाली पत्नी मिली है।
अब तो राजकन्या ने भी सत्य पुत्र प्राप्ति के लिए व्रत किया और सर्वगुण संपन्न पुत्र प्राप्त किया। बड़े होकर पुत्र ने भी राज्य प्राप्ति की कामना से सोलह सोमवार का व्रत किया। राजा के देवलोक होने पर इसी ब्राह्मण कुमार को राजगद्दी मिली। फिर भी वह इस व्रत को करता रहा। एक दिन उसने अपनी पत्नी से पूजा सामग्री शिवालय ले चलने को कहा, परंतु उसने पूजा सामग्री अपनी दासियों द्वारा भिजवा दी। जब राजा ने पूजन समाप्त किया तो आकाशवाणी हुई कि हे राजा, तुम इस पत्नी को त्याग दो, नहीं तो राजपाट से हाथ धोना पड़ेगा। प्रभु की आज्ञा मानकर उसने अपनी पत्नी को महल से निकाल दिया। तब वह अपने भाग्य को कोसती हुई एक बुढ़िया के पास गई और अपना दुखड़ा सुनाया तथा बुढ़िया को बताया कि मैं पूजन सामग्री राजा के कहे अनुसार शिवालय में नहीं ले गई और राजा ने मुझे निकाल दिया। बुढ़िया ने कहा, तुझे मेरा काम करना पड़ेगा। उसने स्वीकार कर लिया। तब बुढ़िया ने सूत की गठरी उसके सिर पर रखी और बाजार भेज दिया। रास्ते में आंधी आई तो सिर पर रखी गठरी उड़ गई। बुढ़िया ने डांट कर उसे वहां से भगा दिया। अब रानी बुढ़िया के यहाँ से चलते चलते एक आश्रम में पहुंची। गुसाई जी उसे देखते ही समझ गए कि यह उच्च घराने की अबला विपत्ति की मारी है। वे उसे धैर्य बंधाते हुए बोले कि बेटी, तू मेरे आश्रम में रह, किसी भी प्रकार की चिंता मत कर। रानी आश्रम में रहने लगी, परंतु जिस भी वस्तु को वह हाथ लगाती वह वस्तु खराब हो जाती। यह देखकर गुसाई जी ने पूछा कि बेटी, किस देव के अपराध से ऐसा होता है? फिर रानी ने बताया कि मैंने अपने पति की आज्ञा का उल्लंघन किया और शिवालय में पूजन के लिए नहीं गई, इससे मुझे घोर कष्ट उठाने पड़ रहे हैं। गुसाई जी ने शिव जी से उसके कुशल क्षेम के लिए प्रार्थना की और कहा, बेटी, तुम सोलह सोमवार का व्रत विधि के अनुसार करो। तब रानी ने विधि पूर्वक व्रत पूर्ण किया। व्रत के प्रभाव से राजा को रानी की याद आई और दूतों को उसकी खोज में भेजा। आश्रम में रानी को देखकर दूतों ने राजा को बताया। तब राजा ने वहां आकर गुसाई जी से कहा कि हे महाराज, यह मेरी पत्नी है, मैंने इसका परित्याग कर दिया था, कृपया इसे मेरे साथ जाने की आज्ञा दें। शिव जी की कृपा से प्रतिवर्ष सोलह सोमवार का व्रत करते हुए वे आनंद से रहने लगे और अंत में शिवलोक को प्राप्त हुए। तो प्रेम से बोलिए गणपति महाराज की जय, शिव पार्वती माता की जय। ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु जय शिव ओंकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओंकारा। एकानन चतुरानन पंचानन राजे, हंसानन गरुड़ासन वृषवाहन साजे। ओम जय शिव ओंकारा। दो भुज चार चतुर्भुज दस भुज अति सोहे, त्रिगुण रूप निरखता त्रिभुवन जन मोहे। ओम जय शिव ओंकारा। अक्षमाला बनमाला रुंडमाला धारी, चंदन मृग मद सोहे भाले शशिधारी। ओम जय शिव ओंकारा। श्वेतांबर पीतांबर बाघंबर अंगे, सनकादिक गरुणादिक भूतादिक संगे। ओम जय शिव ओंकारा। कर के मध्य कमंडलो चक्र त्रिशूल धरता, जग करता जग भरता जग संहार करता। ओम जय शिव ओंकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका, प्रणवाक्षर के मध्य ये तीनों एका। ओम जय शिव ओंकारा। काशी में विश्वनाथ विराजत नंदी ब्रह्मचारी, नित उठी भोग लगावत महिमाति भारी। ओम जय शिव ओंकारा। त्रिगुण शिव जी की आरती जो कोई नर गावे, कहत शिवानंद स्वामी कहत हरि हर हर स्वामी सुख संपत्ति पावे। ओम जय शिव ओंकारा। ओम जय शिव ओंकारा।
प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की जय। उम्मीद करती हूँ आपको हमारे द्वारा सुनाई गई कथा अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर व्रत कथा त्योहार से संबंधित जानकारी, शुभ मुहूर्त और महात्म्य कथाएं सुनाई जाती हैं। अगर आप यह कथाएं सुनना चाहते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कीजिएगा ताकि आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव, आपका मंगल हो।